मित्रों, आज हम शब्दार्थ सीखेंगे, अर्थात कठिन शब्दों के अर्थ सीखेंगे। पहला शब्द है सार्थक। सार्थक का अर्थ होता है जिसका कि कोई अर्थ हो या किसी उद्देश्य को पूरा करने वाला, वो सार्थक होता है। जैसे मैंने बहुत सार्थक प्रयास किया जिसके कारण कि मैं प्रथम आ सकी। सार्थक मतलब उद्देश्य को पूरा करने वाला, सही होना। जन केंद्रित। जन केंद्रित का अर्थ होता है जनता के अनुसार या मुख्यतः जनता के लिए जन केंद्रित। मैंने जन केंद्रित सरकार बनाई है, मतलब जनता के अनुसार सरकार बनाई है, जनता का ध्यान रखने वाली। वानस्पतिक। वानस्पतिक का अर्थ होता है जमीन से उगने वाले पेड़ पौधे, लताएं, वानस्पतिक। अगला शब्द है अभिनव। अभिनव का अर्थ होता है बिल्कुल नया, आधुनिक ढंग का। अभिनव कार्य करना होता है, अभिनव कोई प्रयोग करना होता है तो बिल्कुल नया प्रयोग करना या आधुनिक ढंग का। श्राव। श्राव का अर्थ होता है टपकना, क्षरण या बहाव। प्रकोप। प्रकोप का अर्थ होता है जैसे बीमारी फैल रही हो तो कहते हैं इस बीमारी का प्रकोप हो रहा है। शरीर की बात पित्त आदि में विकार होता है जिससे हम रोग हो जाते हैं। यह बहुत अधिक क्रोध का प्रभाव, उसको भी हम प्रकोप कहते हैं। क्षोभ ये भी होता है, क्षोभ भी कहते हैं। अगला शब्द है पाबंद। पाबंद को आप सामान्य भाषा में समझें, अर्थ समझें, किसी नियम, वचन या समय या सिद्धांत का पूर्ण रूप से पालन करने वाला होता है। जैसे आप कहते हैं कि मेरे पिताजी बहुत समय के पाबंद हैं, तो मतलब टाइम से काम करने वाले, समय के पाबंद हैं, तो नियम से चलने वाला व्यक्ति हो गया। दूषित। दूषित का अर्थ होता है गंदा, जैसे नदी में बहुत दूषित पानी है, इसे पीना नहीं। स्वेच्छा। स्वेच्छा का अर्थ होता है अपनी मर्जी से, स्व इच्छा, अपनी इच्छा मतलब अपनी मर्जी से। मैंने स्वेच्छा से चुना है कि मैं सामाजिक कार्य करूँगा। बहुतायत। बहुतायत का अर्थ होता है अधिक या बहुत अधिक होने का भाव होना बहुतायत में। ये हमारे शहर में टमाटर बहुतायत में पाए जाते हैं, तो बहुतायत का मतलब बहुत अधिक, अधिकता, प्रचुरता। आकलन। आकलन का अर्थ होता है अनुमान। व्यय आदि के विषय में पहले से अनुमान लगा देते हैं तो कहते हैं मैंने आकलन कर लिया है कि मेरा इस फंक्शन में, इस कार्य में इतना खर्च होगा, तो आकलन मतलब अनुमान। अगला शब्द है सौजन्य। सौजन्य का अर्थ होता है कृपा से, उदारता या सृजन, सुजन का भाव या सुजन का भाव। मतलब जैसे आजकल तो स्पॉन्सरशिप होती है तो सौजन्य से कहते हैं, उसमें भी आप प्रयोग में लाते हैं। जैसे ये हवन, ये हवन हमने धर्मशाला के सौजन्य से किया है, तो किसी भी संस्था की ओर से किया जाए तो सौजन्य होता है। असामाजिक तत्व, ये आप सुनते होंगे आजकल असामाजिक तत्व बहुत शोर मचा रहे हैं, बहुत गुंडागर्दी कर रहे हैं। तो असामाजिक तत्व का अर्थ होता है समाज के खराब लोग या गुंडे, गुंडा असामाजिक तत्व कहलाते हैं। कोई भी अपराधी होता है उनको भी हम असामाजिक तत्व की श्रेणी में रखते हैं। तथ्य, तथ्य का अर्थ होता है सत्य या सच्ची बात। अगला शब्द अनुसंधान। अनुसंधान का अर्थ होता है खोज, डिस्कवरी, इन्वेंशन, तो खोज। अगला शब्द है विधि। विधि का अर्थ होता है कार्य करने का ढंग। जैसे हम कहते हैं इस विधि से अगर आप करते तो आपका काम बहुत जल्दी हो जाता, मतलब तरीका या कार्य करने का ढंग ये मतलब होता है। वैसे विधि का दूसरा अर्थ कानून भी होता है। एक रूपता, एक रूपता का अर्थ होता है समानता। चिंतन, चिंतन का अर्थ है विचार, मतलब सोच विचार करना। चिंतन किया, मैंने बहुत देर चिंतन किया तब मैंने ये निश्चय किया कि मैं कॉलेज में पढ़ने जाऊंगी। तो चिंतन का अर्थ होता है दिमाग में सोचना, विचार करना। तो एक तरीके से हुआ चिंतन का अर्थ हुआ विचार। आशा है आपको ये कठिन शब्दों के अर्थ आसानी से समझ में आ गए होंगे और आप इन्हें परीक्षा के समय याद रखेंगे। देखते रहिए logic touch.